हाई एँविवन आज वे पढ़ने छांसे मायक्रो फ्लोरा और मायक्रोफोना के बारे में माईक्रो फ्लोरा में कौन इंक्ल्यूड होता है कौन कोन और सबसि weapon माईक्रोफोरा निदर आते हैं बेक्टिर्या हमारे सॉयल फंजाई हमारे सॉयल एक्टिनोमाईसाईट 90% जो of microflora होते हैं वो होते हैं बैक्टीरिया 9% होते हैं actinomycite और 1% में होते हैं हमारे soil fungi वगरा अब micro fauna क्या होता है micro fauna means छोटे animal अब ये जो soil में पाय जाते हैं उनका size होता है 20 micrometer to 200 micrometer के बीच में अब इसमें include कौन-कौन होते हैं इसमें protozoa आते हैं amides आते हैं nematoda आ जाते हैं rotifers आते हैं and tender grades आते हैं अब इनकी importance क्या होती है importance पर हम लोग देखते हैं it bring mineralization of organic matter of soil and release nitrogen phosphorus and different nutrients to the plant अब यहां पर यह जितने भी micro flora and micro fauna है वो क्या करते हैं mineralization लाते हैं कहां पर organic matter में ताकि वो release कर सके nitrogen and phosphorus और different nutrients ताकि वो plant के दौरा absorb करें जा सकें तो simple भासा में वो organic matter को mineralize करते हैं to the simpler form ताकि plants उसे absorb कर सकें इसके लाबा वो क्या करते हैं कुछ fungi होती है वो होती है क्या micro flora micro flora जो fungi होती है वो क्या करती है वो growth stimulators हमें produce करके देती है growth stimulators क्या होते हैं कोई भी ऐसा substance जो की growth में help करें तो उसे हम कहते है growth stimulators अब वो growth stimulators plants के लिए हमें provide कराते हैं इसका example क्या है इसका example है गिबरलिन कुछ fungi जो है गिबरलिन बनाती है जो की plant growth में बहुत ही जादा मददगार होता है इसके लाबा symbiotic fungi हो जाती है symbiotic fungi क्या होती है जो ऐसी फंजाई जो host को भी हमें profit करें और खुद भी profit में रहे तो इसको sign हम करते हैं plus plus से means host भी profit में है और fungi भी मान लीजे कोई plant है ये और इसकी root है अब इसकी root में अगर कोई fungi आके रहने लगी और fungi को भी help हो रही है और plant को भी help हो रही है तो हम इसे कहेंगे symbiotic fungi अब वो plant को help कर रहा है इसलिए ये important हो जाता है sporophytic fungi क्या होती है जो कि सड़े गले decomposing वाले जितने भी substance है उसके organic matter को क्या करें simpler form में हमें लाके भी उसे हम कहते है sporophytic fungi अब जो simpler form होता है वो हमारा further breakdown होता है और वो हमारा plants के दौरा यूटिलाइस कर लिया जाता है इसके लावा आते है actinomycides ये क सो काम में आता है किसे antipyotics बनाने के हम जा antipyotics लेते हैं में से काफी कुछ actinomycides के दौरा बनाई जाती है इसके लावा ये nitrogen fixation में काम आता है और जिसका बहुत ही important काम है वो है soil को aggregate मतलब soil तो ऐसे तूटी तूटी हर जगा होगी और अगर इसमें प्लांट अगर इतन गिर जाएंगे तो soil को aggregate रखने के लिए ये एक mucilage बनाते हैं एक चिपचिपा सस्पदार्थ बनाते हैं जो की soil को बांध के रखता है और उस soil में प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छे से होती है तो हमारा यह बहुत इंपॉर्टेंट वर्क है किसका एक्रिनों माइसाइट का इसके लावा आज़ते हैं अगर माइक्रोफोना पे तो माइक्रोफोना का जो काम होता है वो होता है थोड़ा डिफरेंट जैसे कि हमारे round warm भी आते हैं माइक्रोफोना में अब यह जो round warm अग मिक्स करने में help करते हैं इसके लावा जो सॉयल होती है इसको पोरस बनाने में भी यह help करते हैं पोरस बनाने से उसमें हवा जा पाती है और वो जादा अच्छे से पेड उसमें grow कर पाते हैं इसके लावा यह भी break down करते हैं कुछ और के निक वन्यूटरेशन को उसके simpler form में और जो की फर्दर हमारे काम में आते हैं तो यह होगी बात microflora and microphona की उनके importance की in the soil This is all for today's video, thank you so much